हेलो फ्रेंड्स नमस्ते स्वागत है आप सभी का आपके अपनी यूट्यूब चैनल पे आपके प्रेंड्स आप सभी लोग अच्छे होंगे आज की वीडियो में हम पुरानी बेकार बेटशीट से बहुत ही प्यारा सा डिजाइनर सा और्गनाईजर बना के रेड़ी करेंगे तो सबसे पहले तो हमको लेना है एक बेटशीट आपके पास जो भी पुरानी फटी हुई बेटशीट हो आप उससे न ऐसे दो तुकड़े कपड़े के कट कर लीजेगा और हमारे घरों पे बहुत सारी पुरानी बेटशीट होती है और समझ पे नहीं आता है कि इनसे हम क्या बना के रेड़ी करेंगे तो यहाँ पे मैंने 9 इंच चोड़ाई रखी है और 27 इंच लंबाई रखी है तो इसी साइच पे हमको यह देखिए ऐसे न दो कपड़े कट करना है और फिर इसी साइच पे हमको चांवल गेहु में आने वाली जो बोरी होती है मैंने उसको कट कर लिया है और शॉपिंग बैग भी मैंने कट कर लिया है तो यह सारी चीजे जो है न हमारे घरों पे होती ही है तो बहुत ही इजी तरीके से बनाएंगे अब किसी भी एक तरब से यह देखिए पांच इंच पे हमको ऐसे निशान लगाना है तो पांच इंच यह देखिए अब बीच पे भी ऐसा मैंने निशान लगा कि यह तिकोना सा सेप बना लिया है और इसको न ऐसे कट कर देंगे तो बहुत ही easy है, cutting भी बहुत ही easy है और थोड़ी सी वो सिलाई करना है और बहुत ही प्यारा सा organizer ready हो जाएगा अब यह देखे कपड़े को ऐसा मैंने उल्टा करके रखा है और दूसरी तरब भी हम सेम तरीके से cutting कर लेंगे तो यह देखे कपड़ों को अच्छे से बराबर करके रखेंगे और दूसरी तरब भी इस तरीके से यह देखे तिकोना सा सेफ हमारा बनके ready हो गया है तो यह देखे सेम साइच पर हमको ना cutting करना है जिससे की जो यह design है हमारी वो बहुत ही अच्छे से बनके ready होगी बहुत ही finishing से बनके ready होगी अब यह देखे कटिंग तो हमारी हो गई है अब कपड़ों को कैसे रखना है देख लेते हैं तो नीचे की तरफ rice बोरी रखना है बीच पे shopping bag और उपर की तरफ मैंने bear sheet के कपड़े को रखा है तो मैंने bear sheet के कपड़े को उल्टा करके रखा है अ struggling点ः हो आइसे में सिलाई लगा रही है नहीं वैसे हमको इसमें सिलाई लगा के ready करना है तो तो यह देखिये ऐसे हम च़ारों तरफ सिलाई लगा लेंगे और भीच पे तो फोड़ी सी जगह को छोड़ देंगे जिससे ऑं हम इसे फ़लट के ready करेंगे तो चलिए मैं चारों आतरब पहले पर सिलाई लगा लेती हूँ तो मैं कैसे सिलाई लगा रही हूँ फ्रेंण्स, आपना एक बार देख लीजीगा जिससे कि यदि आप बनाना चाहेंगे तो बहुत ही आसान तरीके से इसको बना के रेडी कर लेंगे और बहुत ही जल्दी हम कर लेंगे इस पर अब यह देखिए जो खुला हुवा पार्ट है ना तो इस पर भी हम से लाई लगा के इसको पैक कर देंगे तो यह देखिए कितनी फिनिशिंग से यह हमारा एक सिंगल पीस बनके रेडी हो गया है तो सेम तरीके से मैंने यह दूसरा वाला पीस भी बनाके रेडी कर लिया है तो इसी तरीके से दो पीस हमको रेडी कर लेना है अब कपड़ों को यह देखिए इस तरीके से हम नाप लेंगे पहले तो तो यह द तो यह देखिए फ्रेंड्स हमको बीच ओ बीच पे पहले ना पिनप कर लेना है तो यह देखिए जहां-जहां हमको सिलाई लगानी है तो मैंने यह निशान लगा लिया है अब बीच ओ बीच पे पहले मैंने पिनप नहीं किया है आप भी सेंटर पे ना पिनप कर लीजेगा जिससे की जो कपड़े हैं वो इधर उधर फिस लेंगे नहीं और आपको सिलाई लगाने में भी आसानी होगी तो ये देखिए तीन तरफ हमको सिलाई लगाना है एक तरफ हम सिलाई नहीं लगाएंगे तो ये देखिए जैसे में सिलाई लगा रही हुँ न वैसे ही हमको इसको सिलाई लगाके कम्प्लीट करना है और बिल्कुल इजी है इसको बनाना आप बहुत आसान तरीके से 10 मिनट के अंदर इसको बनाके रेडी कर सकते हैं और इस पे आप कपड़े रख सकते हैं मेकप की चीज़े श्टोर करके रख सकते हैं अपनी चूड़ियां वगेरा श्टोर करके रख सकते हैं तो एक इस तरीके के और्गनाइजर पे आप अपने हिसाब से बहुत सारी चीज़े श्टोर कर सकते हैं और देखने में भी बहुत सुन्दर लगता है तो हमने ये देखे तीन तरफ लगा ली अब कपड़े पर नाब दोनों तरफ से लगा सकते हैं तो मैंने कपड़े को ये देखे सीधा करके और बाहर की तरफसे में कि रैडी होगा तो चारो तरब ये देखिए किस्प़ल शिलाई लगानी है और कोई भी पाइपिंग नहीं लगानी है हमको बिना पाइपिंग पटी के बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा बास्केट हमारा बनेट हो जाएगा और देखने में तो बहुत ही सुन्दर लगेगा तो ये चारो तरब मैंने ये देखिए सिलाई लगा ली है अब ये कुछ इस तरीके से हमारा ये बास्केट बनके रेडी हो जाएगा अब हमको लेना है सुई धागा तो ये देखिए कितना सुन्दर लग रहा है ना देखने में अब सुई धागा लेंगे और एक बटन लेंगे तो ये देखिए एक बटन मैंने यहां पर ली है और इस तरीके से कपड़े को बाहर की तरफ फोल्ड करके बटन हम इस तरीके सी प्यारी सी सुन्दर सी बटन हो आप उसको लगा लीजेगा मेरे पास ना ये बलाउस से बच हुई बटन थी कुछ तो मैं इनको ही लगा ले रही हूं तो ये देखिए इस तरीके से बटन लगा लेंगे चारों तरफ हम तो बहुत ही अच्छा सा इसका लूक आने लगेगा तो ये देखिए ऐसे कपड़े को बाहर की तरफ फोल्ड करेंगे और आपके पास जो भी बटन है कई बार क्या होता है बच्चों के कपड़े से ना बहुत ही सुन्दर सुन्दर बटन निकल के खराब हो जाती है और वो हमारे पास रखी रहती है तो आप बच्चों के लगा सकते हैं जिससे की ना इसका लुक और भी अच्छा आने लगेगा और ये देखिए कितना प्यारा सा फनीशिंग के साथ हमारा ये बहुत ही प्यारा सा पास्केट बनके रेडी हो गया है अब ये जो नीचे की तरफ जो पॉकेट बना है ना तो उसके साइज का ही हमको एक कार्डबोर्ट कट कर लेना है तो ये देखिए इस तरीके से कार्डबोर्ट को अंदर की तरफ ऐसे डाल देंगे जिससे की ये बहुत ही अच्छे से हमारा ये जो ऑर्गनाइजर है वो बनके रेडी हो जाएगा तो ये देखिए बहुत ही प्यारा सा सुन्दर सा ये हम नुमारा छोटा सा प्यारा सा बास्केट बनके रेडी है और देखने में थोड़ा सा छोटा लग रहा है पर बहुत ही अच्छे साइज पर ये बनके रेडी हुआ है तो आप इस पे कपड़े स्टोर कर सकते हैं मेकप की चीजे स्टोर कर सकते हैं बैंगल से स्टोर कर सकते हैं बहुत ही प्यारासा यह बास्केट है इसका यूज आप अपने हिसाब से कर सकते हैं और देखने में तो बहुत ही सुन्दर लग रहा है आपके पास भी यदि कोई पुरानी बेर्शीट है सौपिंग बैग है तो इस तरीके का आप बास्केट बनाके रेडी कर सकते हैं और ऐस आप तीन-चार बास्केट बनाके रेडी कर लीजेगा और इस तरीके से कपड़ों को अच्छे से और्गनाइज करके रख सकते हैं वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताईएगा लाइक करिएगा शेयर करिएगा मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में थैंक आँ हुआँ